हमने कर दिखाया, हमने सोहरा दिया कितने सारे सोने के सिक्के, अब हम अमीर हो जाएंगे अब मैं बहुत सारी डोरा के इक साऊंगा मुझे लग रहा है जैसे मैं एक राज कुमारी हो हमने कर दिखाया, एक गोल्डन बॉक मा, मेरे पास खसाना है नहीं, लोगिता को कुछ नहीं मिलेगा लेकिन क्यों नहीं तुम्हें क्यों अद्दा हो, लेकिन तुम इतने डर्पोक हो और तुमने कोई मदद भी नहीं की हमारी यह तो गलत बात है तुम लोग मुझे थोड़ा तर खसाना दे सकते थे ना तुम लोग बहुत बड़े हो, तुम हमेशे ऐसा करते हो एक में की अच्छी है ना दोस्तों हाँ, यह सच में बहुत बड़िया है हाँ, हाँ, वो अच्छी है विल्कुल बेकार है ऐसा मत कहो, नोबिता सुनियो, तुम्हें ज़्यादा खशोने की जरुरत नहीं है जो ख़जानों तुम्हें मिला है, वो तो नुकली है मैं तो असली का ख़जाना धूनूंगा और वो सब में रहोगा कैसी बाते कर रहे हो यह सब चीजें सिर्फ गेम्स और फिल्म्स में होती है नोबिता यह सब सची होता है आजर भी यही कर्ते नोबिता पर ख़जाने का नक्ष़ा कहा होगा मैं भी यही सोच रहा था दोस्तों मैं तुम्हें खजाने का नक्षा दे सकता हूँ हाँ प्रेशर चीज इसे खाने से तुम्हें दुनिया में किसी भी जगाची पे खजाने का बिल्कुल सही नक्षा दिखेगा और अगर इसके साथ ही हम आज यू सीट बेरे और और आटोमाटिक ब्रश का इस्तमाल क हाँ होगा ही क्योंकि बहुत पुराना है ना इसलिए तुम्हें रखो अब क्या हो गया तुम्हें खाना ही होगा मुझे देख रहा है चलो शुरू करते हैं मुझे देख रहा है वो देखो वहां कमाल है यह क्या लिखा है जब आएगा जुआर भाता दूरीब के पश्चिम की ओर होगा एक लंबी नाख वाला बुरा आदमी इसकी नाख के दाई और जब रंग को ठीक से हो पैचानना घूर्टी आखों के नीचे जाना और चुनना या कुरो मारू हाँ क्या यही खजाने का नक्षा है लेकिन यह जगा है कौन सी नोबिता यह कौन सा दूरीप है समझ नहीं आ रहा मुझे तो यह सब ठीक नहीं लग रहा तुम यह आप कह रहे हो पता है वो चीज कितना बदबुदार था बहार खऱा ये तो शाघ स्कॉल आइलेट है लग भी वैसा ही रहा है आटलुस के हिसाअअ से देखते हैं आ यह सरह नाम का इस नाम का काि जगलं और आज ही के दिन आता है ज्वार भाटा क्या सच में चलो हम वहां चाज़े हैं डोरेमॉन क्या पता वहां जाकर हमें ख़जाना में जाए हम अमीर हो जाए ऐसे मखी कम आते हैं डोरेमॉन कल आइलेंड का ख़जाना मुझे तो लगाता है यहां पर बहुत सारी खोप्रियां पड़ी हुई होंगी यह जगा कितनी सुन्दर है ना बहुत पुरानी बात है तब मुरयामा नेवी इस जगा पर राज क्या करती थी यह नेवी क्या होती है मुझे क्या पता वो उस समय के समुद्री डाकू थे पर देखो वहां नोबिता हायाकूरु मारु का नाम लिखा हुआ है यह मुरयामा नेवी के सरदार का नाम था तो यही वो आइलिंड है अरे वाह अब लग रहा है कि सच में कोई खजाने वाली बात है सही कहा मेरे हिसाब से हमें दो ग्रूप्स में बढ़ जाना चाहिए ज अच्छा इडिया है जो जीतेगा सब कुछ उसी का तुम कहना क्या चाहते हो एक कामपटिशन अरे इसमें तब बहुत मजा आएगा चलो फिर देखते है कौन अच्छा करता है लगता है मैं फिर से पस जाओंगा ठीक है इनमें से तीन लंबे हैं और तीन छोटे जिसको जो प्रेमोन उनकी तरफ गया ये तो गलत हो गया उससे कोई फरक नहीं पड़ता जियान क्योंकि नौबेता भी उन्हीं की टीम में है अरे हाथ नहीं कहा हाथ तिम लोग हम पर हैसमा जब दूहा रगे ना तब मज़ा आएगा हाँ ठीक है मैंने थ्री डाइमेंशनल पेपर पर इसकी एक कॉपी बना ली है ताकि डोनों टीम एक साथ चल सके ठीक है चलो शुरू करते हैं चलो देखते हैं दूइप की पूफ दिशा को भी छोड़ देते हैं बाकी दिशाओं में ढूंड लेते हैं लंबी नाक वाली आत्मा आप कहां पर है हौक नूं दूभाल यह चलो चल कर उन से पूचते हैं सुनीये मैं आप से कुछ पूचता चाती हूं अरे बच्चों कैसे हो लगता है तुम किसी को ढूंड रहे हो जी हम यह पहली बार आये हैं और जाना चाहते है क्या कोई लंबी नाक वाली आतमा हूं क्या कहां लंबी बच्चों, क्या तुम जानते भी हो कि इस जगह का नाम स्कल आइलेंड कैसे पड़ा? यहां हारे हुए सैनिकों की खोपणिया दबी हुई है इसलिए यहां पर बहुत सारी मूर्दिया बनी हुई है शिजुका की बात सुनते ही उस बूड़े आदमी का चेहरा मानों सफेद हो गया था जरूर इसके पीछे कोई बजा होगी चाह तुम्हें पूरा यकीन है इसी तरफ सलना है? शाय ज्वार भाटा वो समय होता है जब लहरों की तेजी और उनकी उंचाई सबसे ज्यादा होती है इसी वज़े से शाय खजाने का रास्ता बस उसी दिन दिखता है तुम्हें तो बहुत कुछ बता है तुम्हारे पास हर चीज की अच्छी जानकारी होती है सारे निशान तो एक ही तरफ को है लेकिन हम अंदर किस तरफ से जाएंगे? उस तरफ लेकिन क्यों? मुझे तो ऐसा लगता है कि लंबी नाक वाला भूत ये पत्थर ही है मुझे लगता है तुम्हारी बात में सच्चाई है भूत के दाई तरफ जाना है मतलब इस तरफ चलो इस तरफ चलते हैं तुम ला जवाब हो चलो चलते हैं हम ही जीते के यह द्वीब का परश्ची में हिस्सा है पता नहीं है लंबी नाक वाली आत्मा कहां में लेगी कहां कहां हां हां वही है देखो शिजुका वही है यह तो एक गुपा ही है और बहार रास्ता भी है लंबी नाक वाली आत्मा के दाई तरफ मतलब यह रहा रास्ता ये क्या है ये तो कुछ अजीब सा लग रहा है रंग को सही से पहचानना कोई गलती मत करना दोस्तों पहला कदम रखता हूं याद है न सुनियो काला रंग गलत होता है तो फिर इस बार सपेद को चुनते हैं अरे मैं समझ गया यहां रंग की नहीं बल्कि पुराने जमाने की बातों के बारे में बात की गई है यह देखो कि यहां जमीन पड़ रंगों को नहीं बल्कि लिकी बातों को पहचानना है समझ गये पर जितना मुझे बता है उसमें तो सिर्फ तीन अक्षर laquelle और ते घूश बहुत याल यहिले इसमें शेयान जीयान कुछ और अक्षर भी होते हैं कौन से अक्षर और चलो देखते हैं धीरे-धीरे समझ जाएंगे पहले शब्दों को जोड़ते जाएंगे और फिर उनका मतलब समझ आएगा क्या बात है बहुत अच्छे और अब क्या करें डेकी सुगी इसके बाद ये आएगा अरे अरे नहीं अब हम आगे नहीं जा सकते मुझे लगता है हूं गरत रास्ते पर आ गये हैं नहीं इसका मतलब ये उस पर से दाईयों नहीं होना चाहिए था हाँ शाए